नमस्कार दोस्तो, मैं ममतनीगी आप देख रहे हैं Reports India फ्रांसेसी राफल लडाकों विमान के भारत को मिलने के बाद से पाकिस्तान का डर सामने आ रहा है राफल से परिशान पाकिस्तान ने अपने दोस्त चीन से उधार विमान मांगा लेकिन चीन ने विमान को उधार देने से इनकार कर दिया इसके बावजूद एक बार फिर पाकिस्तान ने चीन के सामने अपग्रेडिट रडार और एरक्राफ्ट की मांग रखी है इस बार भी चीन ने पाकिस्तान की मांग को मानने से इनकार कर दिया है पाकिस्तानी सेना प्रमुग जनर्ड कमर जाविद बाजवा और प्रधान मंतरी इमरान खान ने राफल को काउंटर करने के लिए चीन से अपग्रेडिट रडार प्रडाली और आधुनिक एरक्राफ्ट की मांग की है साती पाकिस्तान को दिये गए JF-17 थंडर फाइटर जेट को भी अपग्रेड करने की बात रखी है हलाकि चीन ने अपने सदा बहार दोस्त की इस मांग को पूरा करने से मना कर दिया है चीन द्वारा पाकिस्तान की हालिया मांग को मानने से इनकार करने के तीन कारण है चीन को लगता है कि पाकिस्तान खस्ताहाल अर्थविवस्ता की वज़े से कर्ज चुकाने में समर्थ है इसलिए दुनिया भर में चल रही मंदी के बीच पाकिस्तान को क्रेडिट पर हतियार बेचना फाइदे का सोदा नहीं है इसके अलावा चीन ने कश्मीर में आतंकवादियों के पास से मिल रहे चीनी ग्रैनिट और दूसरे चीनी हतियारों के बारे में भी इमरान और बाजवा से नाराजगी जिताई है चीन के मजबूरी है कि वह पहले ही पाकिस्तान में काफी निवेस्ट कर चुका है 3. चीन अकेले ही पाकिस्तान एकनॉमिक कॉरिडोर में 46 बिलियन डॉलर का निवेश्ट कर चुका है उसके इस प्रोजेक्ट में भी लगातार देरी होती जा रही है इन सब के बावजूद भारत चीनी सामान के लिए एक बड़ा बाजार है ऐसे में चीन भारत को नजर अंदाज नहीं कर सकता है चीन के शिंजियांग प्रांत में उईगर मुसल्मानों को पाकिस्तानी आतन की संगठनों के समर्थन दिये जाने को लेकर भी चीन ने पाकिस्तान से नाराज की जताई है अगर आपको हमारा वीडियो पसन आए तो लाइक शियर और सब्सक्राइब करना ना भूले रिपोर्ट्स इंडिया की खबर